हेलो एवरीवन, commerce adhhyan में हम देखने वाले हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग में ब्रांच अकाउंट्स। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, उन्होंने कहा है मैम प्लीज़ इसे हिंदी में समझाइए, अच्छे से एक्सप्लेन कीजिए। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो को, को नोट्स जो हैं वो इंग्लिश में होंगे ताकि जो इंग्लिश मीडियम है उनको भी हेल्प हो पाए और जो हिंदी मीडियम है उनके लिए मैं इसको अच्छे से हिंदी में एक्सप्लेन कर दूंगी ताकि वो आसानी से समझ सकें। इस वीडियो में हम इसकी meaning and types of branch को देखेंगे कि क्या होती हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि क्या है branch accounts. Okay, many business concerns open branches at various places for selling their goods. ज़्यादातर होता क्या है, कोई भी बिजनेस होते हैं जब उनका बिजनेस अच्छे से मतलब बिज़नेस होने लगता है, ग्रो करने लगता है, तो वो क्या करते हैं कि वो अपनी सेम बिज़नेस की कई सारी ब्रांचेस अलग-अलग जगहों पर ओपन करते हैं। ठीक है, क्यों करते हैं ओपन? ताकि वो अपने गुड्स को ज़्यादा से ज़्यादा सेल कर सकें, क्योंकि जितनी ज़्यादा जगहों पर ब्रांचेस होगी उतने ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक वो पहुंच पाएंगे और अपने गुड्स को सेल कर पाएंगे। ठीक है, these branches may be open in the town. ज़्यादातर ये जो ब्रांचेस होती हैं टाउन में जो छोटी जगह होती हैं, कस्बे होते हैं, वहाँ पर खोली जाती हैं। जो जैसे कि कोई बिजनेस है अभी अभी स्टार्ट हुआ, ठीक है, अच्छा ग्रो कर रहा है, तो अगर एक सिटी में उनका अपना बिजनेस है, जैसे अगर आ, कानपुर के अंदर किसी का बिजनेस है तो वो अपनी कानपुर के अलग-अलग टाउन्स में क्या कर सकते हैं, अपने उस सेम बिजनेस की कई सारी ब्रांचेस ओपन कर सकते हैं, मीन्स शाखाएं ओपन कर सकते हैं, कई जगह पे अपनी उस शॉप को डाल सकते हैं, अपने उस बिजनेस ब्रांच को वहाँ पर इस्टेब्लिश कर सकते हैं। In the state of the country, किसी भी कंट्री के अलग-अलग स्टेट में कर सकते हैं। ठीक है, जैसे अगर जैसे उनका यूपी में भी बिजनेस बिजनेस की ब्रांचेस हैं, ठीक है, एमपी में भी बिजनेस की ब्रांचेस हैं, महाराष्ट्र में बिजनेस की ब्रांचेस हैं, तो इस तरीके से वो कर सकते हैं। And also in foreign countries, और बहुत अच्छा उनका बिजनेस ग्रो कर रहा है तो वो क्या कर सकते हैं, यहाँ पर फॉरेन ब्रांच फॉरेन कंट्रीज़ में भी अपने सेम बिजनेस की ब्रांचेस को ओपन कर सकते हैं। जो भी उसका प्रोसीजर होगा उसको फॉलो करते हुए, वो होती है फॉरेन ब्रांच, जो कि विदेशों में क्या होती हैं, स्थित होती हैं। ठीक है, मीनिंग ऑफ Branch Account की अगर हम यहाँ पर बात करें, so accounts which are open in the books of head office and branches. अब ब्रांच यहाँ पर आप ऐसे मान मान सकते हैं, समझ लीजिए कोई एक कम बिजनेस कंपनी मान लेते हैं, कोई ए बी सी लिमिटेड है, ठीक है, वो बिजनेस करते हैं गारमेंट्स का। तो अगर वो गारमेंट्स का बिजनेस करते हैं तो सपोज़ पहले अगर हम टाउन की बात करें तो कानपुर के अलग-अलग जगहों पे उनके कई सारी ब्रांचेस ओपन हो सकती हैं। ठीक है, स्टेट में जैसे एमपी या महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ठीक है, इस तरीके से यूपी, बिहार, अलग-अलग स्टेट में वो अपनी ब्रांचेस ओपन कर सकते हैं सेम कंट्री, एक कंट्री में। और फॉरेन ब्रांचेस की बात करें तो जैसे कि वो जैसे कि इंडिया से बाहर वो जा सकते हैं, विदेशों में कर सकते हैं ओपन, जैसे नेपाल हो गया या आसपास की कंट्रीज़ हो जाती हैं, ठीक है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, या बाकी सारी अदर कंट्रीज़ में जैसे ऑस्ट्रेलिया है, सिंगापुर है, मीन्स जहाँ पर भी वो कर सकते हैं वहाँ पर वो करेंगे अगर उनकी इतनी एबिलिटी है तो अपने बिजनेस की ब्रांचेस को फॉरेन ब्रांचेस या फॉरेन कंट्रीज़ में बनाने की, ठीक है, कर सकते हैं। मीनिंग ऑफ Branch Account की बात करें तो अकाउंट्स क्या होते हैं, हम सभी को पता है कि जहाँ पर हम सभी ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं उसको अकाउंट्स बोलते हैं। तो जब कभी भी एक भी सेम बिजनेस की कई सारी ब्रांचेस होती हैं तो उसी से रिलेटेड जब आप अकाउंट्स प्रिपेयर करते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, ब्रांच अकाउंट्स बोलते हैं। और ये जो अकाउंट्स बनाए जाते हैं किसकी बुक्स में बनाए जाते हैं, हेड ऑफिस की बुक्स में। हम सभी को पता है कि अगर कोई बिजनेस है उसकी कई सारी ब्रांचेस है तो उसकी एक, उसका एक हेड ऑफिस होगा, ठीक है। मान लीजिए कोई इंडिया की कंपनी है जो बिजनेस कर रही है, उसकी ब्रांचेस अलग-अलग जगहों में है, इंडिया में या इंडिया से बाहर, तो उसका एक हेड ऑफिस होगा जो कि इंडिया में होगा, ठीक है। तो उसके हेड ऑफिस की बुक में Branch Account बनते हैं, या फिर ब्रांचेस की बुक्स में क्या होगा, Branch Account बनाया जाता है। ब्रांचेस अकाउंट्स में क्या होता है, जो भी ट्रांजेक्शन्स होते हैं, मीन्स कितना ज़्यादा पैसे खर्च किए गए हैं सेल्स के टाइम, कितना ज़्यादा उन्हें मटेरियल हेड ऑफिस से रिसीव हुआ है, कितना मटेरियल किसी अनदर ब्रांच से रिसीव हुआ है एक ब्रांच में, ब्रांच को, ठीक है, उस ब्रांच ने कितना सेल किया है गुड्स, कहाँ से कैश रिसीव हुआ है, कितनी ज़्यादा क्रेडिट सेल हुई है, कैश सेल्स हुई हैं, ये सारी चीज़ें इस Branch Account में क्या होती हैं, मेंशन की जाती हैं, ठीक है, और फिर इस अकाउंट को प्रिपेयर किया जाता है। ओके, तो मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, the main objective of these accounts is to know the working ability and profit and loss of branches. तो ज़्यादातर इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है, उद्देश्य होता है, वो उद्देश्य ये होता है कि किसी भी ब्रांच की, एक पर्टिकुलर ब्रांच है, मान लीजिए एबीसी लिमिटेड जो कंपनी थी उनकी एक ब्रांच कहाँ पर है, कानपुर में है, ठीक है। अब उस कानपुर वाली ब्रांच ने कितना ज़्यादा प्रॉफिट अर्न किया, ठीक है, उसकी वर्किंग एबिलिटी कितनी, वर्किंग एबिलिटी मीन्स कार्य करने की क्षमता क्या है उनकी, ठीक है, वो सारी चीज़ें अगर देखनी होगी तो Branch Account को चेक किया जाता है, जिसमें उन्होंने सारे खर्चों को और सारे एक्सपेंसेस को, कहाँ से कितना गुड्स रिसीव किया, हेड ऑफिस से कितना गुड्स उनको प्राप्त हुआ। गुड्स समझते हैं ना, गुड्स मीन्स, जो भी प्रोडक्ट, जिस प्रोडक्ट के साथ आप डील कर रहे हैं या जिस प्रोडक्ट का आप बिजनेस करते हैं, ठीक है, माल जिसको आप, आप हिंदी में बोलते हैं, या उत्पाद या वस्तु जिसके साथ भी हम बिजनेस करते हैं वो होता है आपका, ठीक है। तो पहले तो वर्किंग एबिलिटी चेक करना कि वहाँ की जो ब्रांच है, वहाँ की जो लोग हैं किस तरीके से काम कर रहे हैं, कितनी ज़्यादा कैश सेल होती है, कितनी ज़्यादा क्रेडिट सेल कर रहे हैं, कितना प्रॉफिट है या फिर लॉस हो रहा है, ये सारी चीज़ें चेक करने के लिए क्या होता है, Branch Account प्रिपेयर किया जाता है। मुझे यकीन है आपको ये पॉइंट समझ में हो आ गया होगा कि क्या होता है Branch Account और कैसे इसको प्रिपेयर किया जाता है। अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ ब्रांचेस की कि टाइप्स ऑफ ब्रांचेस क्या हैं, कितने टाइप्स की होती हैं, कैसी होती हैं, ठीक है। So first is dependent branches. Dependent branches means इसको हम बोलते हैं आश्रित ब्रांचेस। आश-, आश्रित समझते हैं ना, जो दूसरे पे डिपेंड करती हैं, दूसरे पर मतलब हेड ऑफिस पे डिपेंड करेंगे, दूसरे किसी दूसरे बंदे पर तो डिपेंड करेंगे नहीं। जो बिजनेस है उस बिजनेस का जो हेड ऑफिस है, मेन जो हेड ऑफिस इसको कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, इसके लिए सारी गाइडलाइंस डिसाइड कर रहे हैं ब्रांचेस के लिए, तो वो क्या करेंगे, हेड ऑफिस जो होते हैं इनको गुड्स सेंड करते हैं, इनको कैश से कैश देंगे ताकि बाकी जो खर्चे होंगे वो ब्रांच खर्चे कर सके और उस ब्रांच का काम अच्छे से हो सके, ठीक है। तो इसे बोलते हैं डिपेंडेंट ब्रांचेस, जो कि हेड ऑफिस पे डिपेंड करती हैं, आश्रित होती हैं, ठीक है, आश्रित शाखाएं बोलते हैं। अब ये जो ब्रांचेस होती हैं ये दो टाइप की होती हैं। कौन सी डिपेंडेंट ब्रांचेस की बात करें तो ये दो टाइप्स की होती हैं। अभी हम इसको आगे इसको पहले हम फिनिश कर लेते हैं डिपेंडेंट ब्रांचेस की, फिर इन दोनों को डिस्कस कर लेंगे। ओके, सो डिपेंडेंट ब्रांचेस को यहाँ पे दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, जैसा कि मैंने बताया कि ये हेड ऑफिस पे डिपेंड करती है। हेड ऑफिस इनको जो भी मटेरियल गुड्स सेंड करेगा उसी के साथ ये डील करेगी ब्रांच, ठीक है। मान लीजिए कोई गारमेंट का बिजनेस है तो हेड ऑफिस ही इन्हें गारमेंट्स भेजेगा, जितनी भी क्वांटिटी में भेजे हेड ऑफिस सेंड सेंड करेगा इनको, ठीक है। So branches receiving goods from head office at cost price और सॉरी uh, ये कॉस्ट प्राइस है, ये सेलिंग प्राइस को हम बोलते हैं इनवॉइस प्राइस, ये गलती से मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ओके, इसके लिए माफ़ी चाहूँगी। कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस का मतलब है कि जो हेड ऑफिस है वो लागत मूल्य पर, लागत मूल्य वो मूल्य होता है जिसमें आपका लाभ मीन्स प्रॉफिट इंक्लूड नहीं होता है। क्या होता है, प्रॉफिट इंक्लूड नहीं होता है, सिर्फ प्रोडक्ट की कॉस्ट होती है और बाद में जो ब्रांच होती है वो क्या करती है, अपना प्रॉफिट ऐड करके उस गुड्स को या उस प्रोडक्ट को सेल करती है। तो ब्रांच को जो गुड्स रिसीव होगा किस प्राइस पर होगा, हेड ऑफिस से रिसीव कॉस्ट प्राइस पर, जो मुख्य शाखा होगी इसकी, ठीक है, जो प्रधान कार्यालय है वहाँ से इनको कितना मिलेगा, कॉस्ट प्राइस पर इनको गुड्स रिसीव होगा। क्वांटिटी डिपेंड करता है वो कितना भेजते हैं, ठीक है। अब जब इस तरह का गुड्स क्या कॉस्ट प्राइस पर हेड ऑफिस ब्रांच के पास भेजेगी, ब्रांच को रिसीव होगा गुड्स, तो ब्रांच उस गुड्स को कैसे बेचेगी, making cash sales. Making cash sales का मतलब है कि वो नकद में बेच सकती है गुड्स को, ठीक है। नकद समझते हैं मीन्स कैश लेगी फिर सामान अपने कस्टमर को देगी, समझ गए आपके, कैश सेल्स कर सकती है। दूसरा making cash and credit sales. अब यहाँ पर अगर वो क्रेडिट सेल्स करेगी तो किसकी परमिशन से करेगी, हेड ऑफिस के परमिशन से करेगी। कुछ भी खर्चा करना है तो वो हेड ऑफिस को उन्हें बताना होगा। तो यहाँ पर ये जो डिपेंडेंट ब्रांचेस होती हैं वो हेड ऑफिस पर डिपेंड करती हैं। हेड ऑफिस उन्हें जो भी निर्देश या इंस्ट्रक्शंस देंगे उसी को फॉलो करते हुए ये जो ब्रांचेस होती हैं डिपेंडेंट ब्रांचेस काम करती हैं, ठीक है। तो अगर क्रेडिट सेल्स करना है, किसी को उधार सामान बेचना है, गुड्स को बेचना है, तो वो उधार बेचेगी लेकिन हेड ऑफिस के इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। So making cash and credit sales, तो कॉस्ट प्राइस पर गुड्स को रिसीव करेंगी और कैश या फिर क्रेडिट सेल्स करेंगी किसके अकॉर्डिंग, हेड ऑफिस के अकॉर्डिंग। ठीक है, क्लियर हो गया। इसको बोलते हैं डिपेंडेंट ब्रांचेस। अब डिपेंडेंट ब्रांचेस में जो दूसरी ब्रांच आती है वो ये आती है, वो भी डिपेंड करेगी किस पे, आपके हेड ऑफिस पर ही, लेकिन इनको जो गुड्स रिसीव होगा वो होगा branches receiving goods from head office at selling price. Selling price को हम बोलते हैं इनवॉइस प्राइस। अब सेलिंग प्राइस क्या होता है? सेलिंग प्राइस में प्रॉफिट इंक्लूड होता है। That means कि यहाँ पर मैंने बताया ये कॉस्ट प्राइस है, इसमें प्राइस, इसमें प्रॉफिट इंक्लूड नहीं है। कॉस्ट प्राइस में जब आप प्रॉफिट इंक्लूड कर देते हैं तो वो सेलिंग प्राइस बन जाता है। सपोज सौ रुपये का एक सामान है, एक उसकी यूनिट की जो कॉस्ट है वो सौ रुपये है, ठीक है। सौ रुपये में जो बीस रुपये है वो प्रॉफिट है, तो एक सौ बीस जो सेलिंग प्राइस हो गई क्या होगी, एक सौ बीस होगी, कॉस्ट सौ रुपये होगी। समझ गए? सेलिंग प्राइस को हम बीजक मूल्य या फिर इनवॉइस प्राइस बोलते हैं, ठीक है। इसको विक्रय मूल्य या फिर बीजक मूल्य भी बोलते हैं। मुझे यकीन है आपको ये पॉइंट इतना समझ में आ गया होगा। और ये भी इस बस ये भी डिपेंड करेगी किस पे, हेड ऑफिस पे डिपेंड करेगी, हेड ऑफिस के अकॉर्डिंग ही ये भी काम करेगी। लेकिन इनको जो गुड्स है वो किस पे रिसीव होगा, सेलिंग प्राइस पर रिसीव होगा। मीन्स प्रॉफिट भी कौन ऐड करेगा, हेड ऑफिस ऐड करके इनको सेंड करेगा। यहाँ पर ब्रांच अपना हेड ऑफिस के अकॉर्डिंग अपना प्रॉफिट इंक्लूड करके सेल करेगी, ठीक है। अब यहाँ पर भी जो ब्रांच है वो दो तरह से सेल्स कर सकती है अकॉर्डिंग टू हेड ऑफिस। क्या कर सकती है, making cash sales and making cash and credit sales, दोनों ही कर सकती है, लेकिन हेड ऑफिस के इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग करेगी। इतना पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि डिपेंडेंट ब्रांचेस क्या होती हैं। डिपेंडेंट ब्रांचेस सिंपल सी भाषा में बोलें तो जो मुख्य कार्यालय है उस पर निर्धारित होती हैं, उस पर निर्भर करती हैं, उसी के अकॉर्डिंग अपना सारा काम करेंगी, ठीक है। इंडिपेंडेंट ब्रांचेस की क्या बात करें तो यहाँ पर ये जो ब्रांचेस होती है इनको स्वतंत्रता होती है, इसको स्वतंत्र शाखाएं बोल सकते हैं। इनको स्वतंत्रता प्राप्त होती है कि कोई भी डिसीजन ले सकते हैं ब्रांच के रिगार्डिंग, वहाँ पर कैसी ज़रूरत है, क्या रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग, और उस रिक्वायरमेंट को वो फुलफिल कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। मीन्स यहाँ पर हेड ऑफिस से ज़्यादा इनसे इन्हें परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं होती है, जबकि हेड ऑफिस इन्हें भी गुड्स सेंड करता है। ये गुड्स कहाँ से रिसीव करेंगे, हेड ऑफिस से ये भी रिसीव करेंगे, लेकिन ये डिसीज़न ले सकते हैं ब्रांच के रिगार्डिंग, ठीक है। जो भी शाखा है उससे संबंधित जो भी निर्णय लेने होंगे तो ये जो आपकी स्वतंत्र ब्रांचेस, स्वतंत्र शाखाएं होती हैं, ये निर्णय ले सकती हैं। मुझे यकीन है आपको ये पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा। फॉरेन ब्रांचेस की क्या बात है, बात है फॉरेन ब्रांचेस भी जो होती हैं वो इंडिपेंडेंट होती है, मीन स्वतंत्र तरीके से ही काम करती हैं, लेकिन ये अपनी कंट्री में ना होकर के किसी बाहरी देशों में होती है, मीन्स विदेशों में ये स्थित होती हैं ये ब्रांचेस, और वहाँ पर जो भी सारा काम होता है वो ये ब्रांचेस ही हैंडल करती हैं। यहाँ पर भी ज़रूरी नहीं है कि हेड ऑफिस से गुड्स को सेंड किया जाए, ये खुद गुड्स को परचेज करके फिर सेल करती हैं, कैश या क्रेडिट सेल्स, ठीक है। तो ये फॉरेन ब्रांचेस होती हैं जो फॉरेन कंट्रीज़ में स्थित होती हैं।
मुझे आपको यही सारे पॉइंट्स क्लियर करने थे। मुझे यकीन है आपको ये सारे पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गए होंगे और अगर मैं आपको अच्छे से समझा पाई हूँ सो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर नए विजिटर हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस टाइम पर मिलती रहें। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पर फॉलो करके वहाँ पर डायरेक्ट मैसेज करके बता सकते हैं। अभी इधर मेरा फ़ोन जो था वो थोड़ा ख़राब था, इसलिए मैं रिप्लाई नहीं कर पा रही थी आप सभी को, बट अभी सब ठीक हो गया है। ये नए फ़ोन से मैं वीडियो शूट कर रही हूँ, ये सब आपकी मेहरबानी से हो रहा है। तो ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखिए और वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। चैनल पर नए विजिटर हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको टाइम पर मिलती रहें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and thank you so much for watching this video.